जए जिनेंद्र, आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का उप्मा ब्रेकफास्ट के लिए इसमें मैंने देड़ कप सूजी ली है और आता कप देशी की लिया है इसमें डालने के लिए मैंने राई उड़त का मोगर और काजू की पीस लिया है आठ दस उसको मैंने पीसेस कर लिया है नमत स्वादानुसा एक हरी मिर्च और हरादनिया कार्णिश के लिए और चार गुना पानी बॉइल बाटर लिया है इसमें आधा कप घी कड़ाहे में डाल दिया है गरम होने के लिए अब इसमें हम राई डालेंगे राई अच्छे से तड़क जानी चाहिए अब इसमें उड़त के मोगर के दाने क्रिस्पी करेंगे इसको और काजू भी त्राई कर लेंगे इसके बार में हम हरी मिर्च डालेंगे अब इसमें सूजी राल देंगे अब इसको हम सेकेंगे 4-5 मिनिट लग जाएंगे इस सूजी को सेकने में लो मीडियम ही रखेंगे गेस की लो को अब हमारी सूजी लाइट ब्राउन हो गई है अच्छे से सिख गई है मैंने इसको लो मीडियम पर ही सेका है मुझे 4-5 मिनिट इसको सेकने में लगे हैं अब इसमें हम स्वादा अनुसार नमक डाल देंगे मैंने पानी बॉइल करके रख रखा है वह अब हम इसमें डाल देंगे बेस की लोगी तेज कर लेंगे अब हमने इसको इसने महने के लिए 5 मिन ढख दिया था अब यह रेडी हो चुका है अच्छे से वफ गया है कि अब हम इसको सॉर्व कर रहे हैं बहुती शानदार रुमा बना है साधरन सिंपल